जय हिंद दोस्तों, ALL INDIAN JOBS में आपका स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं CISF कांस्टेबल ट्रेडमैन की, जो उसके बारे में हम बात करेंगे Physical किस प्रकार होगा, इसका सिलेबस क्या रखा गया है, उसके बारे में हम बात करेंगे। फिजिकल्स में दौड़ किस प्रकार होंगे, उसका हाइट क्या रहेगा, चेस्ट क्या रहेगा, इसकी सारी जानकारी आपको इस वीडियो में क्लियर की जाएगी। आपको कितने स्टेपों से इसमें गुजरना है, क्या-क्या प्रोसेस रखा गया है, आपको सारी चीज़ इसमें बताई जाएगी। चलिए फ्रेंड ले चलते हैं वीडियो को। और उससे पहले बता दूं, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर अभी तक नए हैं तो वीडियो के नीचे लाल बटन सब्सक्राइब जरूर दबा दें और बेल आइकन में दबा दें, जिससे इसकी हर छोटी बड़ी खबर आप तक हम पहुंचा सकें। सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी दबा दें, इसलिए कि कोई भी अपडेट आपसे छूट ना सके। चलिए ले चलते हैं इसके बिना देरी किए इसके सिलेबस की ओर। तो फ्रेंड जैसे कि आपको डिस्प्ले पर दिख रहा होगा CISF कांस्टेबल सिलेबस 2019, तो ये भर्ती 2019 की है, इसलिए इसका सिलेबस आपको 2019 के अंतर्गत हम बताएंगे। आपने पिछले बार भी कितने भी SSC CISF के दिए होंगे तो उसमें क्या प्रोसेस रहा है क्या नहीं, आपको इससे मतलब नहीं है। इसलिए कि हर बार नया भर्ती आता है तो हर बार नया चेंज कुछ ना कुछ होते रहता है। तो हम बात करेंगे आज CISF के ट्रेडमैन के सिलेबस के बारे में। तो हम पहले बात करते हैं फिजिकल्स के फर्स्ट स्टेप किस प्रकार से आपको क्या क्या करना है उसके बारे में हम बता दें। आपको तो बता दें, आपको पहले डेट आपने जो अभी तक फॉर्म फिल नहीं किए उनको भी बता दें कि अभी तक आप फॉर्म नहीं फिल किए तो तेईस नौ से लेकर आपको बाईस दस दो हज़ार उन्नीस तक है फॉर्म, आप फिल कर दें। अगर आप फिल नहीं करते हैं तो आपके लिए वीडियो नहीं है। फॉर्म आप फिल करते हैं तो आपको वीडियो देखे और इसमें पूरी डिटेल्स आपको दी जाएगी। झूठ मूठ कर आप टाइम वेस्ट न करें अपना, आप फॉर्म डालें और अपना सिलेबस में लग जाएं और क्या क्या ज़रूरी चीज़ है ये भी आपको पता होना चाहिए। चलिए हम बात करते हैं। तो पहले हम परीक्षा के बारे का जानकारी जानते हैं, उसके बाद किस किस स्टेप से गुजरना है ये सब भी हम आपको लेते चलते हैं। तो हम पहले चरण मतलब किस किस चरण से आपको गुजरना है, आपको टोटल छः चरण में आपको डिवाइड कर दिया है, मतलब बांटा गया है। तो सबसे पहले आप वहाँ जाइएगा तो ऊंचाई की बात करो, मतलब आपका कम पहले हाइट, हाइट जो है उसका हम उसको भी बताएंगे कितना हाइट चाहिए उसके भी। फिर शारीरिक दक्षता पीएचडी, हाइट, चेस्ट और वेट तीनों आपको होगा। तो फर्स्ट में आपका हाइट होगा, फिर चेस्ट और वेट हो जाएगा। फिर शारीरिक मानव परीक्षण, मतलब आपको बात शरीर से दौड़ना कितना है, क्या करना है, इसके भी परीक्षा होगी, मतलब वो फिजिकल्स होंगे। फिर उसके बाद आता है प्रलेखन, उसके बाद आएगा ट्रेड टेस्ट, उसके बाद आपको लिखित परीक्षा। आपको छः चीज़ों से गुजरना है, ठीक है।
तो आपको ट्रेड टेस्ट किस प्रकार होगा इसका भी वीडियो मैं आप तक अवेलेबल करा दूंगा, और लिखित परीक्षा किस प्रकार होगी इसका भी वीडियो। पहले फर्स्ट वीडियो मैं बनाया फिजिकल्स के लिए, सेकंड आपका आएगा आपको ट्रेड के लिए, और थर्ड आएगा लिखित परीक्षा के लिए। स्टेप बाय स्टेप आपको मिलता रहेगा, एक एक करके आपको सारी चीज़ प्रोवाइड करा दी जाएगी। तो इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। तो हम चलिए बात करते हैं इसके शारीरिक पीएसटी के बारे में। तो ये आपको बता दूं, प्रत्येक स्टूडेंट को आपको साढ़े छः मिनट कंप्लीट करना है सोलह सौ मीटर की दौड़। तो मैं मैं बता दूं आपको, आपको जब वहाँ एंट्री करेंगे आपका दो टाइम रहेगा, या तो साढ़े छः रहेगा या तो छः बजे रहेगा, दो टाइम रहने वाला है। जिसमें से आपको तो एंट्री टाइम में बता रहा, सॉरी आप छः तीस मन देखिए, छः सुबह ये आपको रनिंग के टाइम है, और रिपोर्टिंग टाइम आपको बता रहा हूँ छः बजे हो या साढ़े छः, तो आपको एडमिट कार्ड पर रहेगा। तो आपको एंट्री करने के बाद आपको पहले हाइट नाप लिया जाएगा, चेस्ट वेट, उसके बाद आपको फिजिकल्स के लिए दौड़ाने के लिए आपको बुलाया जाएगा। तो 1600 मीटर की रनिंग होगी, आपको साढ़े छः मीटर पूरा करना है। वो आपको चीप दौड़ा दौड़ाया जाएगा, आपके पैर में राइट और लेफ्ट दोनों पैर में चिप लगा दिया जाएगा, जिसके बाद आपको रनिंग स्टार्ट करना है और टोटल 1600 मीटर की रनिंग करना है, आपको साढ़े छः मीटर के भीतर आपको कंप्लीट कर लेना है। ये आप बात ध्यान में रखें। उसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट क्या प्रोसेस है। उसके बाद हम बात करेंगे अब चेस्ट और हाइट के बारे में, ठीक है। तो चेस्ट और हाइट के बारे में बात करेंगे तो चेस्ट में हम बता दूं आपको जनरल ओबीसी स्टूडेंटों के लिए आपको 170 सेंटीमीटर हाइट आपका कंफर्म होना चाहिए। अगर आपका हाइट 170 सेंटीमीटर से कम है तो आपको हाइट से ही छांट दिया जाएगा। उसके बाद आप बता दूं नॉर्मली चेस्ट आपको 80 सेंटीमीटर होना चाहिए और आपको 5 सेंटीमीटर फुलाना पड़ेगा। अगर आप पाँच सौ पाँच सेंटीमीटर नहीं फुला पाते हैं उसमें भी आपको छांट दिया जा सकता है, इसलिए आप प्रयास कर ले। आपका हाइट 170 सेंटीमीटर है और आप चेस्ट 80 से 85 कर लेते हैं, फुला लेते हैं तो आप क्वालिफाई हैं, आप सिलेक्शन पक्का होगा। अगर आप बता दें आपको इस एरिया से आप, आपका ये एरिया आता है तो आप इस एरिया में आते हैं तो आपको हाइट में और चेस्ट में दोनों में छूट मिलने वाले हैं। अगर आप कुम्हार से, गोरखा रेजिमेंट से, मराठों से, सिक्किम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा, मेघालय, इस इन राज्यों से अगर आप बिलोंग करते हैं, वहाँ के आपको निवासी है तो आप बता दें वहाँ के लिए आपके लिए स्पेशली हाइट कम रखा गया है, पाँच सेंटीमीटर आपके लिए हाइट कम है।
165 सेंटीमीटर आपका हाइट रखा गया और 78 से लेकर 83 मतलब आपको वही 78 आपका नॉर्मली चेस्ट होना चाहिए और 83 आपका फुलाकर होना चाहिए। उसके बाद हम नीचे वाली बात करते हैं अनुसूचित जनजाति उम्मीदवारों के लिए। तो ये उम्मीदवारों हैं जिनके आपको और हाइट आपको कम कर देता है, तो आपको 61, 62.5 सेंटीमीटर मिनिमम हाइट होना चाहिए, आपका चेस्ट होना चाहिए 78 से 81 सेंटीमीटर। आपको चेस्ट जितना भी हो मिनिमम पाँच सेंटीमीटर यहाँ फुलाना है, आपको पता होना चाहिए पाँच सेंटीमीटर आपको फुलाना पड़ेगा। आपको 80 से फिर ये 78 से फिर 76 से पाँच सेंटीमीटर फुलाना ही पड़ेगा। तो आपको ये तो फिजिकल्स की जानकारी थी, आपको छः स्टेप से गुजरना है, आपको ये भी मैं बता दिया। अब नेक्स्ट वीडियो आपको आएगा ट्रेड टेस्ट किस प्रकार होंगे, उसके बाद दूसरा में ट्रेड टेस्ट, तीसरा में आपका रिटर्न किस प्रकार होगा। इसमें हम आपको एक और वीडियो लेकर आएंगे बीच में, जिसमें आपको पहले इसके जस्ट बाद आपका आएगा पहले डॉक्यूमेंट्स किस प्रकार आपका क्या क्या जरूरी है, इसका भी वीडियो आप तक पहुंच जाएगा। आप वीडियो पूरी तरह देखें, इसके लिए वाचिंग बहुत अच्छी बात है। और पूरी डिटेल्स आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर आप बता सकते हैं। जब तक ले जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम, आपका दिन शुभ हो।